मुँ चिन्मय मोदी आसिस्टन्ट प्रोफेसर स्टीजे इंटरनेशनल कॉलेज सूरत हेड अकाउंटन्सी डिपार्टमेंट आपनू रामानुजन कॉलेज द्वारा आयोजिद गुजरा दी मुख कोर्स मा हर्दिक स्वागत करूशो मीत्रो आजे आपने अहीन Data Ecollection and Analysis एटले के माहीत्री 31 करण तैमच माहीतिना विसलेशन विसे समझीशो तो आपने आजे आखो विशाय चे आखो टॉपिक छे एनने चार भागमा समझीशो सर्वप्रथम पहला भाग माहीती न एकत्रिकरण छ्वाल एपने टूकाम चरचाक करशओ तो डीटा इटले कोलेक्ष लेक्षन एटला क्यों सर्वप्र olives पहला एज समझभी ज़रूरी छे ते समत्ता पहला आपने एंस समझू जरूरी छे कि महीत ये टले शू डेटा येटके महीती ये प्रोसेस करेली इन्फर्मेशन छे जेने व्यवस्ति रीते आपनी जरूरियात प्रमाणे चे आखो महिती नो समूँ चे एमा थी आपने जरूरी चे वस्तु जेतली बावतों चे तेने आपने अलग छाटी अने एक जग्याए भेगी करिये तेने महिती के वहां आवे चे डेटा कलेक्शन is the process of gathering and measuring information on variable of interest in established system and fashion that enables to answer stated research question, test hypothesis and evaluate outcome महितीनु । 11,3, करण एक एवी प्रक्रिया छे जयनी अंदर महितीने भेगी तथा भेगी करी, तेने गोटवी अने तेनू तेनुं मापदंड नक्की करी, आपनी जरूरियात प्रमाने, तेमा थी जरूरी विश्लेशन जरूरी सवालोनो जवाब बेडवानों पूर्व धारणाउनी चवागासणी करवानी अने परिणाम मिडव आमाटे जे आखी प्रक्रिया छे महीती भेगी करवादे ए एनी वाद तरी रहीशा है आम जो अजे ए तो विशलेशन रिसर्च ना संशोधन नू आखु कारिया छे रिसर्च नू तेनू सौथी पाया नू कारिया एटले महीती नू एकत्री करण कारण के जो महीती नहीं होई तो संशोधन नू कारिया खुबज मुश्केल थाई जाई छे अने असंभव थाई जाई छे जे महीती ना एकत्री करण नी जे प्रकरिया छे ते खुबज वीचार मांगी लेनारी अने खुबज प्रयास मांगी लेनारी प्रकरिया छे तेनी अंदर प्रौपर एकदम सचोट एनू पहले थी एक नक्की करेला मापदंड प्रमाणे प्लानिंग करी राखू पड़े छे खूब मेहनत थी धीरज थी अने एकदम चीवट थी काम करी तो बहीतिनीनू सफड ता पूर्वक एकात्री करणत करवू शक्या बने चे महीती एकात्री करणनी जे प्रक्रिया छे ए महीती भेगी करवानू शरू करिये त्यां थी शरू थती न थी महीती एकात्री करणनी प्रक्रिया शरू थाई छे त्यार्थी के जारे आपणे नक्की करिये के आपणा संशो धन्ना अनूरूप आपणे कया प्रकारनी महीतीनी जरूर पड़ से केटली महीतीनी जरूर पड़ से ए महीती आपणे क्या थी भेगी करीशू अने कया कया साधनों नो उप्योग करी आपणे समस्टी माथी नक्की करेलो निदर्ष कई रीते मेड़ दीशो आरीते महीतीना एकत्री करणनी आखी जे प्रक्रिया छे नी शरूर आचे ते नक्की करिया बाद जे माध्यमों छे महीती एकत्रीत करवाना ते नक्की करवामा आवे शे साधनों नो विकास करवामा आवे शे अने त्यार बाद एकत्री करणनी प्रक्रिया ने शरू करवा आगण वधिये, अवे महीती नू एकात्री करण करवा माटे आपने सवथी पेला ए समझू पड़े किया बे प्रकार्नी महीती होई शके, तो बे प्रकार्नी महीती शे, एक छे प्रात्मिक महीती और एक छे गुण महीती, प्रात्मिक महीती, एटले के एवी महीती के जे कोईपण जग्याए प्रकाशित थाई नथी, आने जेते विशाई वस्तु अथ्वा व्यक्ति द्वारा सीधे सीधी आपने एना मुडु भूत परीव रूप मां मले छे, एनू रूप बदलायो नथी, एमा कोईपण प्रकार आणुँ संपादन करवामा आव्यू नति, एडिटिंग थयूझ नति, और शमपून रिते शुद्धा औकडाओ और शुद्ध विचारो आ कडाओ जो आकडा कीये होई तो आकडाthen कीये ना होई तो विचारोके महीती और शुद्ध आपने स्वारूप मा माले छे प्रात् एटले के एने केवामा आवे छे गौण माहीती अवे गौण माहीती एटले शूं गौण माहीती एटले एवी माहीती के जे आपणा नहीं बीजा कोई द्वारा आपणा संचोधन माटे नहीं एम ना कोईपण संचोधन अथवा कारिय माटे भेगी करवामा आवेली माहीती छे अने तेनों उपियोग आपणे करीशू आपणा संचोधन माटे एक कोईपण जग्याएं कोईपण सनस्थाएं कोईपण कारिय माटे भेगी करेली महीती छे परंतु ते महीती आपणा संचोधन मा आपणने उपियोग रूप थाई शके एवी छे एटला माटे आपने ए महीती नो आपना-पोता ना काम माटे उपयक करी शो एटले आ ठयो गव्ण महीती अवे प्रात्मीक महीती आन संसोधन माटे होई चे जे सौथी मूट्टो तफावच्छे ए छे के मूण भूत रीते च्यारे प्राथमिक महीती भेगी करवानों ध्ये ए आपना संसोधन माटे होई छे कोई पण वकत आपने च्यारे प्राथमिक महीती भेगी करिये तो एवू नती होतु के कोई बीजा कारणों सर करेली भेगी करेली प्राथमिक महीती आपने आपना कारिय माटे उप्योग करी चो कोई बीजा प्राथमिक महीती भेगी करी होई अने एनों उप्योग आपने आपड़ा संशोधन ना विशाई ने एकदम अनुरूप प्रात्मिक महीती होती होई छे जारे गौन महीती ए समस्टी नी एमज के कोई अलग खास कारणों सर्व के कोई अलग खास संशोधन विशाई आर्थे करवामा आवेली तपास चे अने एकठी करवामा आवेली महीती छे के जहनों आपने संपूर्ण रिते अथ्वा तो एक भग आपने आपना संशोधन माटे उप्योग करी शक्यायाम छे तो ए जोता आपणे एनो उपयोग आपणा पोताना संचो धन माटे करिये छी, आ थाई गौण महीतीनी वाद, प्रात्मिक महीतीना पोताना अमुक फाइदा हो छे औने अमुक मरियादा हो छे, ए जरीते गौण महीतीना पण पोताना अमुक फाइदा हो छे औने अमुक मरिय आपने आ चार जे व्याख्यान चे ए दरम्यान समझीशूं। बधू नजीक होई एउ आपने मानी शक्ये। एना संदर्भ करता प्रात्मिक महित्रीने वधारे आधार्भूत और वधारे सचोट गणवामा आवे छे। गाउन महिती गणी वखत पूर्वग्र युक्त होई छे। अंदर जेते संचोधक छे एना पोताना पूर्वग्रा अथवा तो एना पोतानी मान्यताओ प्रमाणे एने ए महितीनू एकत्रीकरण करियू होई शक्ये। के एवुज होई दर वखते पण एवु होई शक्ये छे। ज्यारे प्रात्मिक महिती मा तेवु शक्य न थी। एटला माटे जगवन महिती करता प्रात्मिक महितीने वधू शुद्ध औने वधू सचोट गणवामा आवे छे। प्रात्मिक महिती भेगी करवा ना गणा बधा रस्ता हो छे। जे नीचे प्रमाने छे। सवथी पहला छे क्वेस्चनेर। एटले के प्रश्ना वली। एटले कोई पड आप विशाई जेना विशे संशोधन थाई रह्यू छे। तेना आजू बाजू के तेने लगती तमाम जे वस्तुओ छे के तेने संशोधकने जे पड वस्तुओ के जे पड बाबत के जे पड मुद्दो आ संशोधन जेते संशोधन माटे उपियोगी एवात तमाम संशोधनों नों समू एक प्रस्णावली तरीके उभोगरवामा आवे तेना द्वारा जे जवाब आपनारा जे लोको छे ते लोको एकज रीते बद्धाज जे जवाब आपनारा लोको छे ते बद्धाज एक सर्खी जरीते एनों जवाब आपसे के एना विशे पोताना मत आपसे तो एना लिदे ज्यारे प्रतिसाद आपनाराओ एक समान सवालों पर पोतानों प्रतिसाद आपसे तो जे संशोधक छे तेना माटे ते प्रतिसादों नों विशलेशन सरण बनी रह से तो प्रश्णावली ज्यारे एलोकोंने पोताना अभीगमों एलोकोंना अनुभवों विशेवाद करवानी होई अने मोटा भागे आकडा किया वाद होई त्यारे खुबज उपयोगी थाई रहेचे तेना पची छे इंटर्व्यू इंटर्व्यू एटले के एक मुलाकात रूबरू मुलाकात के जेना द्वारा ज्यारे प्रतिसाद आपनारा लोकों ओचा होई अथवा तो प्रतिसाद आपनारा प्रतिसाद जे विशय वस्तू पर संशोधन चाली रहेऊ छे जेना प्रतिसाद लेवानों छे ते कोईपण एक प्रश्नावलीमा बंधाही शके तेवू न होई त्यारे मोटा भागे प्रतिसाद माटे रूबरू मुलाकात एडलेके इंटर्व्यू नो उप्योग करवामा आवे छे आपन प्रात्विक वहीती भेगी करवानी एक बहु खुब महत्वनी एक पद्धती छे अने जेमा मोटा भागे प्रतिसाद आपनारा ओचा होई त्यारे आ प्रक्रिया नो के आ पद्धती नो वधारे उप्योग करवामा आवे छे अने गुणात्मक एटलेके क्वालिटेटीव रिसर्च आपनु संशोधन होई आकणा किया संशोधन माटे करता पण गुणात्मक संशोधन वखते आ प्रकारना इंटर्वियू एटलेके रूबरू मुला का घणा ओपयोगी थाई शके छे फोकस गुरूप इंटर्वियू एटलेके एक प्रकारना एक स्पेसिफिक एक चौकस वर्गमा थी आउता घणा बधा लोकों होई ते बधाने साथे बैसाड़ी और एमना कोई एक विशाई वस्तु एक बधामाज होई एवी एक विशाई वस्तु पर एमना विचारो और एमनी मान्यताओ अंगे चर्चा करे चे मोटा भागे फोकस ग्रूप इंटर्व्यू मा छोथी बार प्रतिसाद आपनारा लोकों एक साथे भाग ले चे अने तेओ कोई एक एक वात अंगे पोताना मत आपे चे अने एना अधारे जे संशोधक छे जे पोतानी वीते तेमना विचारो नुँ संपादन करे चे अने पोते उपियोग करे चे एना पची जे छे ते लगभग प्रात्मिक महीतीना एकत्री करण नी सौथी सचोट रीत कही शको एछे ओब्जर्विशन एटले के अवलोकन अवलोकन मा जे संशोधक छे ए पोते पोतानी जरीते कोई एक विशय कोई एक बाबत के कोई एक वस्तु विशय पोताना वीचारो नी नोध करे चे अने ते पोते जपची एनो उपियोग पोताना संशोधन मा करे चे आ ज्यारे खुबज उंडार पुर्वकनु रिसर्च करवानु होई, संचोधन करवानु होई, त्यारे उप्योग मा आउती, अने आ खास गुणात्मक बाबतों ना विशलेशन माटे नीज सवथी वधारे उप्योग मा आउती पद्धती छे, तेना पछी छे सर्वे, एटल कोई पण वकत ज्यारे भवगोलिक रिते वदवीशाण जग्याना समस्टी माथी नक्की करेला निदर्शोनु ज्यारे आपणे प्रतिसाद मेडवानु होई, त्यारे सर्वे, एटले के मौजणी नी प्रक्रिया पण, खुब सारी रिते उप्योग मा आवे छे, अने तेन द्वारा प्रात्मिक महितीनु खुब सारी रिते इनो एकात्री करण थाई शके छे, तेना पची वाद करिये, तो केस स्टडी, एटले के कोई एक केस नक्की करी, अने तेना अंगे अभ्यास करी, अने बधा जे प्रतिसाद आपना रहो छे, तेमना पण प्रतिसाद ठाई शके छे, तेयार बाचे प्रोसेस अनालिसिस, एल ले के प्रक्रिया विश्लेशन, कोई पन एक वस्तूनी थावा नी, कोई एक बाबत नी थावा नी प्रक्रियानु जेवस्थित रिते करवा मां आउता विश्लेशन ना अधारे, पन गणी बधी प्रात्मिक महिती, एरीते 01 ठाई शकait कि चीते परक्रिया, कि जिएते प्रक्रिया अंगेज जियारे जवादन ठाई रहें ठाई रहाँ होई, तेरे कोई एक अलग अलग व्यक्तियों द्वारा थती एक समान प्रक्रिया मां सुन फरक पड़ी शक्याशे अने ते द्वारा महीती एकत्रीत करवा मां आवेशे तेना पची छे टाइम एन मोशन स्टडी कोई पन एक व्यक्ति द्वारा एक वस्तु माटे कोई एक प्रक्रिया माटे लेवा मां आवतो समाई अने करवा मां आवतो एमना द्वारा करवा मां आवतो हलन ए बीजाल व्यक्तिकरता अलग हसे एटले कोई एक व्यक्ति ना एक समाई न आप्रावरुती ना संदर्वमापन जोई है तो फरी वक्ति करसे न फरी वक्ति करसे तो तो लर्निंग कर्व ना अधरे एमा फरक आई शके आपन प्रात्फिक महिती ना एकत्रीकरण नी एक उप्योगी प्रक्रिया छे अने छेल्लू छे प्रयोग प्रयोग द्वारा पण ज्यारे आपने खास करीने वईग्नानिक अने मेडिकल छेत्रानी वाद करिये त्यारे आ प्रकार नी प्रात्मिक महिती ना एकत्रीकरण नी बद्धती खुबज उप्योग मा आवती होई छे अवे वाद करिये गउण महिती नी जे मैं अगाव तमने जणा विव ए प्रमाणे गउण महिती एटले कोई एक जग्याए एक वार प्रकाशी थाई गयेली महिती ए कोई पन सहीतिय अथ्वात कोई ना पन संशोधन ना धार भूत ए महिती आपने आपणा माटे पन उप्योग करी शक्ये छे उदाहरण तरीके वस्तिगणत्री ना जे महिती छे ते कोई पन विद्यार्थी ना कार्यक्षेत्र ना पसंदगी अने तेमनी कमाणी उपर सु असर करे छे तेना माटे पण जे वस्तिगणत्रीनों महिती छे वस्तिगणत्रीनों सम्पूर्ण महिती तेमाथी जरूर पूर्ती वस्तुओं लेवामा आवीशक्ये छे वस्तिगणत्रीनों महिती पची कोई पण संस्था पूरा जूना रेकॉर्ड पहला एकखट्री करवा मावेली गुनात्मक महिती पची आने एना सीवाई घणा बधा न्यूस्पेपर मैगेजीन मावेली जर्नल्स मावेली महिती अब अधीच जक्या एथी महिती लई शकाई छे कारण के जूनी महिती अंगे नवो सर्वे करवो ये शक्या न थी नवी मोजनी जूनी महिती माटे शक्या न थी तो ए वखते ए वस्तु फरजियात बनी जाई छे के फरजियात पने जारे भूतकाडवा बनेली वस्तु अंगे संचोधन करवान हुआ तो गवण महिती न उप्योग फरजियात बनी जाई छे अगण वाद करी ए तो गवण महिती ना गवण महिती क्या-क्या थी मड़ी शक्ये छे तेना स्त्रोत काया काया छे तमे कयो एम पुस्तको रेकोर्ड जूना राखवामा आवेला रेकोर्ड बायोग्राफी एटले के आत्मकथाओ एनसेवाई न्यूसपेपर एनसेवाई वस्ति गणतरी ना अने बीजा सरकारी आकडाओ डेटा ना जूना महिती ना जूना संग्रहो माथी इंटरनेट पर आवता आर्टिकल्स माथी आने बीजी बधी जे जर्नल्स चे जे अवेलेबल जर्नल्स तेमना पन संग्रहो धनना आर्टिकल्स माथी आने अलग-अलग डेटा बेस माथी आपणने गउन महिती मड़ी शक्ये छे तो आ भाग मां आपने आटली चर्चा करी अने हवे आपने आवता आना पच्छी ना भाग मां गउन महिती आने प्रात्मिक महिती ना बीजा पासाव विशे चर्चा करी शू धन्यवाद प्लाओ भाग महिती तोतर है करुसा प्लाओ प्लाओ है मनुए युछल इालग-अलग ना भाग मेगड्या MBA